चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। क्या दिया है कि X can do a piece of work six days. X जो काम को कितने दिनों में कर रहा है, छः दिनों में कर रहा है। तो X काम को छः दिन में कर रहा है, ठीक है। X का काम छः दिन का है और X and Y together, और X और Y अगर साथ में बात करते हैं तो कितने दिनों में काम को कंप्लीट कर रहे हैं, वन एंड हाफ, ठीक है। तो X और Y दोनों साथ में मिलकर काम करेंगे तो कितने दिनों में करेंगे, देखो वन बाय हाफ का मतलब क्या होता है, है ना। इसको अगर हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो टू का वन से मल्टीप्लाई होगा, टू वन जा टू और वन थ्री, इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, three by two, three by two लिख सकते हो, या आगे और सॉल्व करोगे तो ये बन जाएगा वन पॉइंट फाइव बन जाएगा, ठीक है। तो वन पॉइंट फाइव ले लो या फिर थ्री बाय टू ले लो, इस तरह से, ठीक है। क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई, तिरछी जर्ब जिसको बोलते हैं उर्दू में, टू वन जा टू और वन थ्री, थ्री बाय टू, तीन बटे दो, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका थ्री बाय टू। अब इसके आगे क्या करना है, आपको मालूम होगा कि हम लोग क्या लेते हैं, एलसीएम लेते हैं। और एलसीएम कैसे निकाला जाता है, तो नीचे और ऊपर वाले का दोनों का एलसीएम लिया जाता है, ऐसा नंबर जो दोनों के टेबल में आया। अब यहाँ पे तो आगे डिवाइड में फ्रैक्शन में आ गया, तो आप बोलोगे सर इसमें तो थोड़ा प्रॉब्लम है, क्या करें। तो आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ यहाँ का ऊपर वाला जो पार्ट है सिर्फ उसको लेना, नीचे वाले पार्ट को मत लेना। तो छः और तीन कौन सा ऐसा नंबर है जो छः के भी टेबल में आता है, थ्री के भी टेबल में आता है। तो आप बोलोगे सर ऐसा छः है, है ना, सिक्स एक ऐसा नंबर है जो दोनों के ही टेबल में आता है, तो सिक्स हमने ऊपर लिख दिया, क्लियर हो गया। अब छः के टेबल में सिक्स कितने नंबर पे आता है, तो आप बोलोगे छः के टेबल में जो सिक्स होता है वो एक नंबर पे आता है, सिक्स वन जा सिक्स। और तीन के पहाड़े में छः कितने नंबर पे आता है, थ्री टू जा सिक्स, दो नंबर पे आता है। बट ऐसे नहीं करना पड़ेगा आपको, इस तरह से करना पड़ेगा। तीन, अब ये दो है उसको ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है ना। थ्री बाई टू है ना, नीचे की तरफ टू था तो उसको ऊपर ले जाके मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना हो गया, थ्री टू जा सिक्स, दो और दो का मल्टीप्लाई कितना हो गया चार, तो यहाँ पे कितना आया आपका चार आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे एफिशिएंसी कितनी आ गई, चार आ गई, ऊपर आ गया एक, क्लियर हो गया। अब यहाँ पे देखिए x की अकेले की एफिशिएंसी कितनी है, वन है, और x की अकेले की वन है तो y की कितनी है, थ्री है, तभी ना एक और तीन मिलकर क्या बनेगा, चार बन जाएगा, क्लियर हो गया। अपने को फाइंड क्या करना है कि y अकेले को, y अकेले अगर काम करेगा तो उसको कितना टाइम लगेगा, ये अपने को फाइंड करना है। Y की एफिशिएंसी कितनी है, थ्री है, y की एफिशिएंसी कितनी है, थ्री y की एफिशिएंसी है, तो टोटल वर्क जो है, टोटल वर्क कितना, छः, छः को किससे डिवाइड करोगे, थ्री से डिवाइड कर दो, तो कितना आ जाएगा, थ्री टू जा सिक्स, मल्टीप्लाई की जरूरत नहीं, यहाँ पे मल्टीप्लाई लगाने की जरूरत नहीं, थ्री टू जा सिक्स, तो आंसर कितना आ गया, आंसर आपका आया टू, टू कहाँ ये, ठीक है, समझ में आ गया कैसे करना था। इसके बाद हम लोग करेंगे अगला क्वेश्चन, सभी को समझ में आना चाहिए यहाँ पे किस तरह से मल्टीप्लाई करने का, ये भी मैंने बता दिया, ठीक है।
A can do a work in twenty days, B in forty days. A काम को कितने दिनों में करता है, तो यहाँ पे दिया ए काम को बीस दिनों में करता है और उसी काम को बी जो कर रहा है कितने दिनों में कर रहा है, चालीस दिनों में कर रहा है। इतना क्लियर हो गया। If they work together on it for five days, अगर इन दोनों साथ में मिलकर काम को पांच दिनों तक करते हैं, the fraction of the work that is left, तो कितना काम बचेगा। ठीक है, दोनों मिलकर काम, पहले देख लो टोटल काम कितना है, टोटल वर्क कितना है। तो टोटल वर्क कितना है, चालीस ले लो, दोनों का एलसीएम चालीस है, फोर्टी है, तो बीस के हिसाब से काम करेगा कितना होगा, दो, और चालीस के हिसाब से वन हो गया। ठीक है, अब तीन की एफिशिएंसी, टोटल एफिशिएंसी कितनी आ गई, दोनों की मिलाकर थ्री आ गई। थ्री के एफिशिएंसी के हिसाब से कितने दिनों तक काम किया, पाँच दिनों तक काम किया। थ्री के एफिशिएंसी के हिसाब से पाँच दिनों तक दोनों ने मिलकर काम किया। ठीक है, एक एफिशिएंसी कितनी है, दो है। बी का काम करने की जो सलाहियत है, एफिशिएंसी कितनी है, वन है। दोनों मिला दो तो कितना हो गया, तीन आ गया। तीन के हिसाब से पांच दिनों तक काम किया तो कितना काम किया, पंद्रह। कितना काम कर दिया, पंद्रह। चालीस में से पंद्रह काम तो हो गया, कितना बचा, तो आप बोलोगे पंद्रह हो गया तो बचा पच्चीस। पच्चीस काम बचा, कितने में से बचा, चालीस में से, है ना। टोटल कितना था, चालीस काम था, तो चालीस में से पंद्रह काम हो गया तो बचा कितना, पच्चीस बचा। तकसीम कर लो, तो हम डिवाइड करेंगे, पाँच आठ चालीस हो गया, पाँच पंजे पच्चीस हो गया, पाँच बटे आठ ये जवाब आएगा आपका, फाइव बाई एट, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना था। सबको समझ में आ गया। क्या बोला, कितना लेफ्ट हुआ है, तो हमने पाँच बटे एट लिखा। अगर हमसे ये सवाल किया जाता कि कितना काम किया उसने, तो हम लोग क्या डिवाइड करते, पंद्रह को किससे डिवाइड करते उस वक्त, उस वक्त हम पंद्रह को डिवाइड करते चालीस से। जब बोलता है कितना काम हुआ है तो पंद्रह डिवाइड बाय चालीस करते, और कितना बचा है तो हमने क्या किया, अब चालीस में से पंद्रह माइनस कर दिया, नफ़ी कर दिया, बचा कितना, पच्चीस बचा, पच्चीस को चालीस से डिवाइड किया। नीचे क्या रहेगा, टोटल वर्क, है ना, पूरा जो काम है उसको नीचे लिखेंगे। टोटल काम कहाँ है, चालीस। और कैसे आता है, हम दोनों क्या लेते हैं यहाँ से, हम लोग यहाँ से एलसीएम लेते हैं, क्या लेते हैं, एलसीएम लेते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन देखो, A and B undertake to the piece of work, और सात सौ बीस रुपये में ए और बी मिलकर काम कर रहे हैं। इनका जो मजदूरी है इन्होंने फिक्स कितना किया, सात सौ बीस रुपया दोनों मिलकर लेने वाले काम करने का। A alone can do it in eight days. A अगर अकेला उस काम को करेगा तो उसको कितना दिन लगेंगे, आठ दिन लगेंगे। और बी अकेला काम करेगा सेम काम को तो उसको लगेंगे बारह दिन। ठीक है, अगर उसी काम को ए ने इरादा कर लिया, भाई मेरे को साथ में नहीं करना है बल्कि मुझे अकेला काम करना है, तो ए को कितना दिन लग रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो आठ दिन लगेंगे। बी को कितना दिन लगेगा, तो आप बोलोगे सर बारह दिन लगेंगे, अगर अकेले अकेले काम करेंगे, सेपरेट होकर काम करेंगे तब।
तो अगर मुझे टोटल काम निकालना है तो आप बोलोगे सर टोटल काम निकालना तो बहुत आसान है, दोनों का क्या ले लो, एलसीएम ले लो। एलसीएम क्या होता है, कोई ऐसा नंबर जो दोनों के टेबल में आ जाए, है ना। तो क्या है 24, 24 एक ऐसा नंबर है जो दोनों के टेबल में आता है। तो 8 का पहाड़ा कहाँ तक पढ़ना पड़ेगा, 8 का पहाड़ा 3 तक पढ़ना पड़ेगा, 12 का पहाड़ा 2 तक पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो हमने पढ़ा भाई कि 8 और 12 आ गया, तो हमने इस तरह से पढ़ लिया, आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा भाई ये तो हो गया, चलो क्लियर हो गया अपने को। आ, with the help of C finish it in the 4 days. अच्छा आगे भी दिया था, आगे क्या दिया था, सी के हेल्प से मैंने पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ा था, यहाँ पे आगे भी दिया था with the help of C ये काम को 4 दिनों में करते हैं, सी के हेल्प से 4 दिन में काम कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे सी का भी हेल्प लेने का मतलब बोले तो ए प्लस बी प्लस, अगर तीनों साथ में मिलकर काम करेंगे तो कितने दिनों में ख़त्म होगा, 4 दिन में ख़त्म होगा। तो इसका भी एलसीएम ले लो, ठीक है। तो 24 4 के टेबल में आता है क्या, 4 के टेबल में 24 आता है, कितने नंबर पे, 6। तो चलो ये भी निकल गया। तो तीनों को मिलाकर अगर हम लोग देखें तो ए का एफिशिएंसी 3 आया, बी का एफिशिएंसी 2 आया, तो सी का कितना आएगा बताओ। टोटल एफिशिएंसी कितना है तीनों का, 6 है, टोटल तीनों का 6 है ना, 6 है। तो ए का कितना है, 3 है, बी का कितना है, 2 है, तो सी कितना होगा, 1 होगा, तभी बनेगा 6, है ना। अगर ये 3 है, ये 2 है, तो ये 1 है, तभी तो बन जाएगा 6, ठीक है। तो सी की एफिशिएंसी कितनी आ गई, 1 आ गई, ठीक है, इतना क्लियर हो गया। अब सवाल है कि सी को पैसे कितने मिले ये कैसे मालूम करें, ठीक है। Share of the C in rupees, C को, सॉरी, सी को कितने रुपए मिले वो हमें कैसे मालूम करना वो देखते हैं। तो सी को मालूम करने के लिए सिर्फ आपको ध्यान रखना है, 720 को आपको तकसीम करना है, डिवाइड करना है किससे, जो टोटल एफिशिएंसी होगा उसी से करना है। तो टोटल एफिशिएंसी कितना है तीनों का, 6 है, कितना है, 6 है। देखो यहाँ पे दिया ना A plus B plus C, तो टोटल एफिशिएंसी से डिवाइड कर देना कितना, टोटल सैलरी को, या याद रखिए ना। तो ये हो जाएगा आपका 6 से डिवाइड कर दोगे, और क्या मालूम करना है, जो भी मालूम करना रहेगा उससे मल्टीप्लाई कर दो। अगर मुझे सी का मालूम करना है तो मैं 1 से मल्टीप्लाई करूंगा, बी का मालूम करना रहता तो 2 से मल्टीप्लाई करता, अगर ए का मालूम करना रहता तो 3 से मल्टीप्लाई कर देता। तो मुझे मालूम क्या करना है, मुझे सी का मालूम करना है, तो सी की एफिशिएंसी कितनी, तो 1, तो 1 से मल्टीप्लाई कर दो। अब कट करो इसको, 6 का 6, 6 दूना 12, 120, 120 को 1 से मल्टीप्लाई करोगे तो 120 ही आएगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो 120 हमारा आंसर होगा। 120 कहाँ दिया, यहाँ पे 120 दिया है, कॉर्नर में दिख रहा है, आई थिंक दिख रहा है, ओके चलो। तो इस तरह से हमने उसकी सैलरी निकाल ली, जो भी उसको पैसे मिले, मेहनताना मिला सी को, ठीक है। समझ में आया कैसे निकालना रहता है। तो जो सैलरी रहता है उसको किससे डिवाइड करते हैं, एफिशिएंसी से। कैसी एफिशिएंसी, टोटल एफिशिएंसी से, है ना, ए प्लस बी जो भी है सबको मिलाकर। चलो स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग, इसके बाद बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ।
ये क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, इसको कैसे करना है। आसान क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान दोगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। चलिए देखते हैं कैसे करना है इसको। A can do a piece of work ten days, A काम को दस दिनों में कर रहा है, उसी काम को बीस दिनों में कर रहा है बी। बी कितने दिनों में कर रहा है? बी जो काम को, सेम काम को बीस दिनों में कर रहा है, ठीक है। तो बी वाला बंदा उसी काम को बीस दिनों में कर रहा है, ठीक है, हो गया भाई, चलो इतना लिख लिया हमने। अब क्या करें, सवाल है तो सीधी सी बात, आप एलसीएम निकाल लो, है ना, टोटल काम निकाल लो, टोटल काम निकाल के एलसीएम निकालो, तो टोटल काम कितना हो गया, बीस हो गया। उसका एलसीएम निकालने के बाद एफिशिएंसी लेने का है ना, ये आ गया टोटल वर्क आपका, पता आपको। एफिशिएंसी कितना आएगा, दो आएगा, यहाँ पे वन आएगा, क्लियर हो गया। They start the work together but after five days A leaves. दोनों काम शुरू किए मगर पांच दिनों के बाद क्या हो गया कि कौन भाई साहब थे, ए काम छोड़ के चले गया, ए जो काम छोड़कर चले गया। अच्छा, पांच दिनों तक मिलकर काम किए लोगों ने, कौन कौन, इन दोनों ने पांच दिनों तक काम मिलकर किया, दो और एक तीन, टोटल एफिशिएंसी कितनी, तीन, तीन की एफिशिएंसी से कितने दिनों तक काम किया, फाइव डेज तक किया। टोटल वर्क कितना हुआ, तीन पच्चीस पंद्रह, पंद्रह वर्क, पंद्रह जो काम किया गया, पंद्रह काम करने के बाद जो वहां पर ए लेफ्ट करके चले गया, कौन छोड़ के चले गया, ए लीव कर दिया। B will do the same remaining of, sorry, B will do the remaining piece of work, तो बाकी जो काम बचा हुआ उसको बी कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, ठीक है। टोटल वर्क कितना था आप देख सकते हैं यहाँ पे, टोटल वर्क बीस था, कितना हो गया पांच दिनों में, पंद्रह हो गया, बचा कितना, तो आप देख रहे हो यहाँ पे बचा है पांच। पांच काम को किसको करना है, बी को करना है। बी की एफिशिएंसी कितनी है, वन है, बी की एफिशिएंसी कितनी है, वन है। तो आप क्या करोगे, पांच को किससे डिवाइड करोगे, वन से, तो वापस आंसर कितना आएगा, पांच ही आएगा। तो पांच ऑप्शन में कहाँ दिया है, यहाँ दिया है आखिर में, ठीक है। तो बी जो है उस काम को कितने दिनों में करेगा, पांच दिनों में करेगा। अच्छा, उसी काम को अगर ए को करना रहता तो रिमेनिंग वर्क को तो कितने दिनों में करता, आप कमेंट्स करके बताइए, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।